मंगय वीरे, मुझे कहानी सुन बना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सो जाएगी ये ना कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुट हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं उसका नाम था मंगा घर के किसी स्याने आद्मी को बुला लो स्याना ही हो जी मैं वो तो उस दिन ऐसी मच्चों के साथ थोड़ा जिंदगी की हर दौड में अबबल परिवार का सबसे लाइक लाड़ला काम दाम कुछ करनाने सारा दिन जरते रहना बस हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था पैसे नहीं ले सकते जी दादी केती है इससे शफाच ले जाती है क्या तुम नोकरी करोगे बंदूग मिलेगी जी तो ढंड़ा बगएड़ा अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिन उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कॉट सर्गी तुछे गानी सुनी है चिपचप सुन आपके गाव में दिल लग गया जी राजकुमारी को ना रोपने से सार फट जाते हैं नकुगडाई है वे, मार राई है कहानी राजकुमारी शुरू की है तो उसे ही कहतम करनी चाहिए मैं अपनी इपोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नौकर से कर दूँ नहीं आपको गलत फैमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है महाराजा के हुकम के मुताबिक आप सब को दौँ खाली करना पड़ेगा कान्दी जी ने कहा है कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़ा काजा होता है लाला जी सारा कुछूर मंगे का है जिंद नहीं हार ले बहुत बुरा किया मंगे नहीं शच्टू का दिया उखने हमको तुझे क्या लगता है तुम लोग की तकलीफ का हैसास नहीं मुझे अगर तुझे तकलीफ का ऐसाज अथा ना, तो अगने तो कितल बेना चाड़ता तू? तू बड़ा मतलब ही निकला मंगे हैं? सिर्फ अपने बारे में सोचा, तू सच में फिरंगी होगा है वक्त आगया हीरे, जैसे कुछ तैसा दिखाने का वक्तü sih! आगकी चातर लड़ जा तू, अपनी जित पे घड़ जा तू, तू तका जत के नहीं फिरंगी तू तिर्चा जटी, नहीं फिरंगी फिरंगी आज-कोणोपारी नहीं मिलेगी तुनो जाद दादीना बन, मैंने तुनानी तरको कहानी कहानी आगे तुझे खुद नी आती और मुझे सुना रहे